तो friends, Nexus Select Trust, Nexus Select Trust का जो IPO है उसका आज आखिरी दिन है, फाइनल डे है। और फाइनल डे में क्या हमें अब अपना मन बनाना चाहिए और क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए, आइए देखते हैं क्या स्टेटस है gmp की और क्या स्टेटस है एप्लीकेशन के डिमांड की। उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि हाँ, कोई राय बनाने की कोशिश करेंगे कि लिस्टिंग गेन करना चाहिए कि नहीं। उसके पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो फ्रेंड्स, मैं आ गया हूं यहां पर कंसोलिडेटेड बिड डिटेल पर, जहां पर कि Nexus Select Trust के पूरी की पूरी जो, अ, सेकेंड डे के बाद यहां पर पोजीशन है वो आपको समझ में आएगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने यहां पर 0.17 यानी केवल 17% का यहां पर इंटरेस्ट दिखाया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, मैं इसे जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो point zero point one seven ये केवल यहां पर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के अंदर यहां पर रिस्पॉन्स आया हुआ है। दूसरी तरफ फ्रेंड्स, अगर बात करें अदर इन्वेस्टर्स की, अदर इन्वेस्टर्स के अंदर आपका रिटेल भी यहां पर शामिल किया गया है, उसने यहां पर 1.05 टाइम्स यहां पर रिस्पॉन्स दिया हुआ है। मैं आपको जूम करके इसको दिखाने की कोशिश करता हूं, 1.05 टाइम्स ओनली। तो ये आपको रिस्पॉन्स है। अगर ओवरऑल की बात करें फ्रेंड्स, तो ओवरऑल केवल ये IPO भरा है 0.57 टाइम्स, यानी कि 57% ये IPO दो दिन के अंदर यहां पे बढ़ता हुआ नजर आया। तो यहां रिस्पॉन्स काफी ठंडा मेरे हिसाब से यहां पे है। मैं इसको भी आपको, इस फिगर को भी जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूं। ये देखिए, आपको 57% केवल यहां पर रिस्पॉन्स आता हुआ नजर आया है। कुल मिलाकर के इस IPO को काफी ज्यादा ठंडा रिस्पॉन्स यहां मिलता हुआ नजर आया। तो इस IPO की जो डिमांड की स्टेटस है फ्रेंड्स, वो बिल्कुल भी नहीं है और ये IPO बाजार में अच्छा परफॉर्म दूसरे दिन तक तो कम से कम हमें दिखाई दे रहा है कि नहीं कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ हम चलते हैं, इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम को भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देखिए आपके सामने Nexus Select Trust के IPO का जो gmp है वो है एक सौ दो रुपए, नाइंटी टू हंड्रेड के ये, अ, प्राइस बैंड पे अवेलेबल है। दो रुपए यानी कि केवल और केवल दो परसेंट ये IPO हायर प्राइस बैंड से अगर हम बात करें तो ये है। और मैंने जब से ये कवरेज शुरू किया था तो ये पांच परसेंट से गिरा, पांच परसेंट से फिर तीन परसेंट पे गिरा और अब दो परसेंट पे दिख रहा है। तो यानी कि मार्केट में डिमांड और ग्रे मार्केट प्रीमियम दोनों ही यहां पर सही नहीं चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सवाल ये उठता है कि नेक्सस में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, अगर लिस्टिंग गेन की बात होती है फ्रेंड्स, तो लिस्टिंग गेन के लिए तो हमें डिमांड और सप्लाई पर ध्यान देना पड़ता है और इस IPO की डिमांड तो बिल्कुल भी नहीं है, केवल 57% यहां पर बढ़ता हुआ नजर आया है। तो उस हिसाब से, मेरे हिसाब से अगर मुझे यहां पर पैसा लगाना होगा तो मैं यहां पर रुकूंगा, सोचूंगा और फिर कोई निर्णय लूंगा, यानी कि एप्लीकेशन लगाने के पहले मैं कई बार सोचने की कोशिश करूंगा। और दूसरी तरफ लॉन्ग टर्म की बात है तो फिर लिस्टिंग हो जाने दे और उसके बाद कंपनी का कुछ परफॉर्मेंस हो जाने दे, क्योंकि कंपनी का जो एफ वाई ट्वेंटी टू की बात करें तो वहां पर कंपनी का रिजल्ट जो है वो है ही नहीं। एफ वाई ट्वेंटी टू में कंपनी जो है वो लॉस में है, तो हम कुछ क्वार्टर और रुकेंगे और लॉन्ग टर्म के लिए फैसला करेंगे। तो ये रही मेरी राय फ्रेंड्स। बाकी आपको अपने financial advisor से जरूर संपर्क करना चाहिए ताकि आपको कोई भी गलती इन्वेस्टमेंट करते समय ना हो फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स I hope कि नेक्सस में किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने के पहले, IPO में पैसा लगाने के पहले ये आपको क्लैरिटी आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you so much friends.